हमारे चैनल लेटिस्ट हॉट फीचर्ड स्टोरीज में आपका स्वागत है जहां आपको सभी क्षेत्रों में सभी लेटिस्ट हॉट फीचर्ड स्टोरीज मिलेंगी देखें क्रोधित मिचेल स्टार्क ने दक्षन अफ्रीका के बल्लेबास थ्यूनिस डी ब्रूइंग को प्रीज जल्दी छोडने के बाद चेतावनी दी ऑस्ट्रेलिया बना दक्षन अफ्रीका तेज गेंद बाज मिशिल स्टार्ट में बल्ले बाज थूरिस डीप दूरिंग को चेताब नी दी जब वहां नॉन स्क्राइकर क्रीज से जल्दी चले गए स्टार्ट गुस्से में थे और उन्हों ने उनसे दोबारा ऐसा नव करने को कहा आस्ट्रेलिया के तेज गेंद बाज मिशिल स्टार्ट में गट्षन अफ्रीका के बल्ले बाज थूरिस डीप दूरिंग को चेताब नी दी जब वहां अपनी गेंद बाजी पूरी करने से पहले क्रीज से बाहर चले गए यह घटना दक्षन अफ्रीका की MCG टेस्ट मैच की दूसरी पारी में घटी उंगली की चोट के कारण चौथे दिन गेंद बाजी करते हुए अगले कुछ हफ्तों के लिए उनका बाहर होना तै है ऐसे बल्लेबास के क्रीज से बाहर चले जाने के बाद उत्तेजित स्टार्क ने डी ब्रुइन को चेतावनी दी स्टंप माइक पर स्टार्क को दोबारा ऐसा न करने की चेतावनी देते हुए और यह कहते हुए सुना जा सकता है कि जब तक गेंदबास अपना रन अप पूरा नहीं कर लेता तब तक क्रीज के अंदर रहना कोई मुश्किल काम नहीं है यहाँ पहली बाद नहीं है कि स्टार्क ने किसी बल्लेबास को चेतावनी दी हा उस दिन आस्ट्रेलिया ने खेल की दूसरी पारी में गेंदबाजी इकाई द्वारा दक्षन अफरीका को 204 रनों पर समेटने के बाद जीत की और कदम बढ़ाया सभी आस्ट्रेलियाई गेंदबाज आज शांदार प्रदर्शन कर रहे थे और प्रतेक ने कम से कम एक विकेट लिया इस हार का मतलब है कि दक्षन अफरीका श्रिंखला हार गया है और केवल डव्ल्यू टीसी अंकों के लिए खेलेगा इस हार से दक्षन अफरीका की डव्ल्यू टीसी के फाइनल में पहुँचने की संभावनाय जटिल हो गई है क्योंकि आस्ट्रेलिया चार मैचों की टेस्ट सीरीज के लिए फरवरी में भारत का दौरा करेगा बने रहें थांस फो वाचिंग, लाइक, शेर और कमेंट करें और सब्सक्राइब करें अगर आप हमारे अपडेट को मिस नहीं करना चाहते हैं तो बैल आइकन पर क्लिक करें धन्यवाद